ये गाईस बहुत स्वागत थाप सभी का हमारे स्यूटूब चानल दवर्वन साबन में आज हम बात करने वाले एरटल के बारे में जैसा कि आप से लोग जानते हो पहले अगर आपको सिर्फ वैलेटी चाहिए होता था 28 दिनों के लिए तो वहाँ पर आपको 23 रुपे से रिचार्ज करवाना पड़ेगा वो भी आपको सेम बेनिफिट्स के साथ यहां पर आ रहा है वो रिचार्ज जो आपका पहले 23 का था उसे यहां पर करीब करीब डबल कर दिया गया है 45 रुपे से आपको रिचार्ज करवाना पड़ेगा आपका कॉल रेट उसके बाद होने वोई benefits यहाँ पर आपको मिलने वाला है तो याद रखना अगर आपको validity खतम हो जाता है तो अब आपका 23 रुपय का रिचार्ज आपके लिए available नहीं है उसके लिए आपको minimum 45 रुपीज से रिचार्ज करवाना होगा तो अब सोच लो validity के लिए आपको minimum 45 या फिर उससे ज्यादा का रिचार्ज करवाना पड़ेगा अधर्वाइस एक बार आपका phone grace plate में आजाता और जैसे आपका grace plate खतम होगा उसके बाद आपका SIM बंद होना तय है उसके बाद आपका SIM में आएगा सर्विस not available नेट्रोंक नहीं आएगा आपका SIM card बंद हो जाएगा तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ वैलेड ही चाते हो तो मिनिमा को 45 रूपे से recharge करवाना पड़ेगा तो दोस्तों यह था आप सभी लोग के लिए bad news bad news भाई सब बहुत ही ज्यादा bad news है कि जो minimum प्लान था वह 23 के बंद आप 45 करना पड़े एडल का यहां पर भाई बहुत बड़ा गलती है यह नहीं करना चाहिए था बड़ देखो आए दिन प्राइस बढ़ते जा रहे हैं तो आगे क्या-क्या सीन हमें देखने को मिलेगा हम आपको ऐसा information देते रहेंगे तो हमारे शा देखें तेरे और बोलते रहें भारत मता की जाए धन्यवाद